मित्रों नमस्कार, मैं हूं Anil, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda में। मित्रों आज हम CTET, UPTET, DElEd, B.Ed semester में पूछे जाने वाले अति महत्वपूर्ण प्रश्न विशिष्ट बालक के बारे में विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे, क्योंकि मित्रों यहाँ से आपके एग्जाम में एक प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो मित्रों यदि हम बात करें विशिष्ट बालक किसे कहते हैं, तो मित्रों विशिष्ट बालक उस बालक को कहते हैं जो सामान्य बालक से पूरी तरह भिन्न होते हैं, ऐसे बालक को विशिष्ट बालक कहते हैं। तो मित्रों एक बार यदि हम बात करें कि सामान्य बालक किसे कहते हैं, तो सामान्य बालक उस बालक को कहते हैं मित्रों जो शारीरिक मानसिक रूप से बिल्कुल स्वस्थ बालक होते हैं, जो शारीरिक रूप से बिल्कुल फिट बालक होते हैं, ऐसे बालक को हम सामान्य बालक कहते हैं। तो मित्रों हम विशिष्ट बालक किसे कहते हैं, तो विशिष्ट बालक मित्रों आपके दो प्रकार के बालक आते हैं। एक एकदम प्रतिभाशाली वाले बालक आते हैं और दूसरा जो शारीरिक मानसिक रूप से पिछड़े हुए बालक या शारीरिक रूप से जो, जो विकृति युक्त बालक होते हैं वैसे बालक आते हैं, जैसे दिव्यांग बालक, विकलांग बालक आते हैं। तो मित्रों यदि हम बात करें एक बार परिभाषाएं की, तो परिभाषा की बात करें मित्रों तो हम देखते हैं क्रुकशैंक महोदय एक मनोवैज्ञानिक हैं, इनके अनुसार क्या परिभाषाएं हैं। ध्यान दीजिए मित्रों, विशिष्ट बालक वह बालक है जो शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, संवेगात्मक दृष्टि से सामान्य समझे जाने वाले बालकों से इतना अलग है। अलग का मतलब बिल्कुल भिन्न है, वह सामान्य विद्यालय की नियमित शिक्षा का लाभ नहीं उठा पाता, इसलिए विशिष्ट शिक्षा या पूरक शिक्षा सेवा चाहता है। देखिए मित्रों यदि हम बात करें क्रुकशैंक महोदय कहते हैं कि विशिष्ट बालक कौन सा बालक होता है, वह बालक होता है जो शारीरिक विकृति युक्त बालक होता है, जैसे कि दिव्यांग बालक होते हैं, विकलांग बालक होते हैं, जिनके शरीर में कोई अंग भंग होता है। और मित्रों जो बौद्धिक या सामाजिक या संवेगात्मक दृष्टि से सामान्य जो समझे जाते हैं बालक, ऐसे जो बिल्कुल स्वस्थ बालक है, फिट बालक है, जिनमें कोई दिक्कत नहीं है, उससे बिल्कुल अलग होते हैं। अलग का मतलब होता है मित्रों बिल्कुल भिन्न होते हैं। वह सामान्य विद्यालय की नियमित शिक्षा का लाभ नहीं उठा पाते। सामान्य विद्यालय जो होते हैं मित्रों उसमें सामान्य बच्चे बैठते हैं, सामान्य बच्चे पढ़ाई करते हैं, लेकिन मित्रों जो विकृति युक्त बालक होते हैं उसके लिए, जो अधिक विकृति युक्त बालक होते हैं, ऐसे बालकों के लिए मित्रों यह अनुभव किया जाता है कि उनको एक अलग शिक्षा या विशिष्ट शिक्षा सेवा चाहिए होता है। तो मित्रों यदि हम इसी परिभाषा की बात करें क्रो एंड क्रो के शब्दों में, तो क्रो एंड क्रो महोदय कहते हैं कि विशिष्ट शब्द या विशिष्ट प्रकार के बालक ऐसे गुणों, को रखने वाले व्यक्तियों या बालकों के लिए किया जा सकता है जो किसी प्रकार से सामान्य व्यक्तियों या बालकों से अलग है, इसलिए वे हमारे आकर्षण के बिंदु बन जाते हैं। यानी कि मित्रों, क्रो एंड क्रो महोदय भी कहते हैं कि विशिष्ट बालक वे बालक होते हैं जो सामान्य व्यक्ति हो या सामान्य बालक हो, ऐसे व्यक्तियों या बालकों से पूरी तरह भिन्न होते हैं, अलग होते हैं, ऐसे बालकों को हम विशिष्ट बालक कहते हैं। तो मित्रों यदि हम आगे डिफाइन करें तो अब हम मित्रों विशिष्ट बालकों के प्रकार की बात करें तो देखिए मित्रों, हेवार्ड एवं ओरलेस्की महोदय ने विशिष्ट बालकों के नौ प्रकार बताए हैं। तो मित्रों यह नौ प्रकार क्या क्या है? प्रतिभाशाली बालक, मानसिक मंद बालक, अधिगम असमर्थ बालक, व्यवहार रोग से ग्रसित बालक, संचार रोग या भाषा से ग्रसित बालक, श्रव्य दोष वाले बालक, दृष्टि दोष वाले बालक, शारीरिक या अन्य क्षति युक्त बालक, गंभीर एवं बहुदिव्यांगता वाले बालक। तो मित्रों यदि हम बात करें प्रतिभाशाली बालक कौन से हैं, हमने आपको बताया प्रतिभाशाली वे बालक होते हैं जिनकी बुद्धि लब्धि बहुत ज़्यादा होती है, 130 140 से प्लस होती है, इनकी कार्य करने की क्षमता सामान्य बालकों से तेज होती है, किसी भी कार्य को जल्दी करते हैं, अधिगम बड़ी तेजी से करते हैं, शिक्षक द्वारा सिखाया गया कोई भी व्यवहार या जल्दी सीखते हैं, इसे हम प्रतिभाशाली वाले बालक कहते हैं। अब मित्रों दूसरे पॉइंट की बात करें, मानसिक मंद बालक कौन से होते हैं? देखिए मित्रों, मानसिक मंद वे बालक होते हैं जो किसी भी कार्य को धीरे करते हैं, किसी भी कार्य को धीरे सीखते हैं, शिक्षक द्वारा किया गया कोई भी व्यवहार वह धीरे सीखते हैं, यानी कि जो पढ़ाई में थोड़ा कमजोर बालक होते हैं या किसी भी कार्य को धीरे करते हैं, धीरे से सीखते हैं, अधिगम उनका धीरे होती है, इसलिए मानसिक मंद बालक होते हैं। इनको कोई भी कार्य दे दीजिए तो बहुत लेट करके आपको देंगे, ऐसे बालक को मानसिक मंद बालक कहते हैं। यदि मित्रों हम बात करें अधिगम असमर्थ बालक किससे कहते हैं, मित्रों अधिगम असमर्थ उस बालक को कहते हैं जिसमें कुछ विकार उत्पन्न हो जाता है मित्रों, जैसे डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया, ऐसे बालकों को हम अधिगम असमर्थ बालक कहते हैं। आपको अधिगम असमर्थता या डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया विभिन्न अधिगम अक्षमताओं के बारे में अधिक जानकारी लेना हो तो आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं, यह भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। चौथा पॉइंट है मित्रों, व्यवहार रोग से ग्रसित बालक। देखिए मित्रों, व्यवहार रोग से ग्रसित हुए बालक होते हैं, जैसे कि ऐसे बालक मित्रों कक्षा में ठीक ठाक पढ़ते हैं लेकिन बैठे बैठे कभी कभी चिल्ला देते हैं बहुत ज़्यादा, उनका व्यवहार बहुत ज़्यादा अटपटा होता है, ऐसे बालकों को व्यवहार व्यवहार रोग से ग्रसित बालक होते हैं।
यदि मित्रों बात करें संचार या भाषा से, संचार रोग या भाषा से ग्रसित बालक। देखिए मित्रों, संचार या भाषा से ग्रसित बालक वे बालक होते हैं जिनको बोलने में कुछ कठिनाई होती है, बात बातों को अभिव्यक्त करने में इनको कठिनाई होती है, ऐसे बालकों को संचार रोग या भाषा से ग्रसित बालक कहते हैं। यदि मित्रों हम बात करें श्रव्य दोष वाले बालक, देखिए मित्रों श्रव्य दोष वाले ऐसे बालक होते हैं जिनको कम सुनाई देता है या सुनने में वे असमर्थ होते हैं या बिल्कुल नहीं सुन पाते हैं, ऐसे बालकों को विशिष्ट बालक कहते हैं। ऐसे बालकों को जिनको पूरी तरह नहीं सुना देता, इनको विशिष्ट शिक्षा भी दी जाती है। दोषयुक्त वाले बालक, देखिए मित्रों दोष दृष्टि दोषयुक्त बालक, सॉरी मित्रों दृष्टि दोषयुक्त वाले वे बालक होते हैं मित्रों जिनको कम दिखाई देता है, चश्मे के सहारा से देखते हैं, या ऐसे बालक जो पूरी तरह अंधे बालक हैं जिनको कुछ नहीं दिखाई देता, ऐसे बालकों को ब्रेल लिपि की सहायता से पढ़ा सकते हैं आप। तो ऐसे बालकों को भी कैसा बालक कहते हैं, विशिष्ट बालक कहते हैं। देखिए मित्रों शारीरिक या अन्य क्षतियुक्त बालक, जैसे कि मित्रों कोई व्यक्ति है, कोई कोई बालक है जो अपंग है, किसी शरीर का कोई भी भाग उसका विकृति युक्त है, तो ऐसे बालकों को वैसाखी की सहायता से या किसी अन्य प्रकार की सहायता से विद्यालय में पहुंचाया जाए तो ऐसे बालकों को शारीरिक या अन्य क्षतियुक्त बालक कहते हैं। गंभीर एवं बहुदिव्यांगता वाले बालक, देखिए मित्रों गंभीर एवं बहुदिव्यांगता वाले वे बालक होते हैं जो अधिक दिव्यांगता होती है, जो बिल्कुल बैठे बैठे कार्य कर सकते हैं, थोड़ा बहुत नहीं चल सकते। जैसे कि मित्रों बैसाखी दे दीजिए आप, तब पर भी ऐसे नहीं मित्र नहीं चल सकते, तो ऐसे बालक को गंभीर एवं बहुत दिव्यांगता वाले बालक होते हैं। ऐसे बालकों को व्हीलचेयर के माध्यम से, जैसे कि यदि आपका जो स्कूल है दो मंजिला है तो लिफ्ट के माध्यम से पहुंचाया जा सकता है, इनको भी विद्यालय में शिक्षित किया जा सकता है। देखिए मित्रों यहाँ पर यदि हम बात करें, रीली और डेविस महोदय ने विशिष्ट बालक के छह प्रकार बताए हैं। तो मित्रों यह छह प्रकार आपके सामने है। प्रतिभाशाली बालक जो कि आपको हमने यहाँ पर बताया वही बालक है, मानसिक मंद बालक, अधिगम असमर्थ बालक, मानसिक रूप से ग्रसित बालक। देखिए मित्रों मानसिक रोग से जो ग्रसित बालक होते हैं, ऐसे बालक किसी भी कार्य को जल्दी नहीं सीख पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, उनको समझने में बहुत ज़्यादा देरी होती है। हम छठवां पॉइंट की बात करें तो वह विकलांगता या बहुदिव्यांगता से ग्रसित बालक वे बालक होते हैं जो अधिकतर गंभीर शारीरिक रूप से विकृति युक्त बालक होते हैं, ऐसे बालकों को बहुविकलांगता या दिव्यांगता वाले बालक कहते हैं। तो मित्रों जो यह सभी पॉइंट हमने आपको बताया, ये सभी कैसे बालक होते हैं मित्रों, तो ये सभी बात करें तो विशिष्ट बालक होते हैं। तो मित्रों यदि आपको समावेशी शिक्षा के बारे में अध्ययन करना है तो आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो मित्रों लाइक कीजिएगा, अपने हर एक ग्रुप में शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।